हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का LESSON 3, A FATHER'S LETTER। लिखा है इसको विलियम हैज़लिट ने। विलियम हैज़लिट जो लेखक हैं, 1778 में जिनका जन्म हुआ, 1830 में उनका देहावसान हुआ। उनका बायोग्राफिकल स्केच आपको दिख रहा है। William Hazlitt was born on April 10, 1778 at Maidstone, Kent, England and died on September 18, 1800 in Soho, London. William Hazlitt का जन्म 10 अप्रैल 1778 को कैंट, इंग्लैंड में हुआ और उनका देहावसान 18 सितंबर 1830 सोहो, लंदन में हुआ था। ये लेसन में पिता अपने पुत्र को लेटर लिखता है और उस लेटर में अधिकतर जो बातें हैं वो एक गाइडेंस के रूप में है, एक मार्गदर्शन के रूप में है कि जैसे उसका बेटा जब पहली बार स्कूल जाता है तो स्कूल में उसको जो अजीब अपरिचित माहौल लगता है, वहाँ के लोग अपरिचित लगते हैं, उनकी बातें उसको अच्छी नहीं लगती, तो पिता अपने बेटे को समझाता है कि जो समझाना बताया गया है वो आप इसमें एक पत्र के माध्यम से देखेंगे। लेसन में शुरुआत में ये क्वेश्चन है, at what stage does a child need the parents advice the most? किस उम्र में किसी भी बच्चे को अपने पेरेंट्स माता-पिता की सलाह की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है? तो लेसन शुरू करते हैं। माय डियर लिटिल फेलो, मेरे प्यारे छोटे साथी, you are now going to settle at school. अब तुम आगे विद्यालय में अपना जीवन जीने वाले हो। And may consider this as your first entrance, entrance into the world. और ये इस दुनिया में तुम्हारा पहला प्रवेश मान सकते हैं। As my health is so indifferent, चूँकि मेरा स्वास्थ्य अब ज़्यादा बेहतर नहीं है, इंडिफरेंट माने बेहतर नहीं है। And I may not be with you long, और शायद मैं अब आपके साथ ज़्यादा लंबे समय तक नहीं रह पाऊँगा। I wish to leave you some advice for your conduct in life, इसलिए मैं तुम्हारे लिए कुछ सलाह छोड़ जाता हूँ जो द बेस्ट आई कैन, जितनी ज़्यादा अच्छी मैं दे सकता हूँ। और ये सलाह जो है, both that it may be of use to you and something to remember me by, ये जो सलाह है ये दोनों तरीके से तुम्हारे लिए सही रहेगी। एक तो जीवन में तुम्हारे व्यवहार के लिए और तुम्हारे लिए उपयोगी हो, और दूसरा तुम जिसके लिए मुझे याद रखो, something to remember me by. I may at least be able to caution you against my own errors if nothing else.
मैं कम से कम तुम्हें अपनी उन गलतियों के विरुद्ध भी बता सकूँगा, चेतावनी दे सकूँ जो मैंने नहीं की या की कुछ ना कर सकूँ मैं, तो ऐसी जो भी गलतियाँ हुई हैं उनके बारे में भी तुम्हें मैं बता सकूँ। As I went, as we went along to your new place of destination, you often repeated that you durst say that they were a set of stupid, disagreeable people, meaning the people at the school. जब हम तुम्हारे साथ तुम्हारे लक्ष्य डेस्टिनेशन यानी कि विद्यालय, विद्यालय की ओर जा रहे थे, तो तुमने बार-बार ये दोहराया था, you often repeated, कि तुम यह कहने का साहस करते हो कि वे सभी जो वहाँ थे बच्चे लड़के विद्यालय में, they are a set of stupid, कि वे एक मूर्खों का समूह था, डिसएग्रीएबल पीपल, असहमत लोगों का समूह था, meaning the people at the school, तुम्हारा मतलब स्कूल के लोगों से था। You were to blame in this, इसका इल्जाम भी तुम पर है। It is good old rule to hope for the best, ये एक पुराना नियम है कि हम सर्वश्रेष्ठ की आशा करें, उम्मीद करें सबसे अच्छे की। Always my dear, believe things to be right till you find them to the contrary. My dear, तुम हमेशा विश्वास करो कि चीज़ें सही होंगी, till you find them to the contrary, जब तक कि तुम उन्हें अपने उसके विपरीत न पाओ। And even then, instead of irritating yourself against them, endeavor to put up with them as well as you can. और तब भी उनसे चिढ़ने की बजाय उनके साथ उसी तरह रहने का प्रयास करो, एंडीवर माने प्रयास करना, जितना कि तुम कर सकते हो। If you can not alter them, यदि तुम उन्हें बदल नहीं सकते, अल्टर माने बदलना। You said you were sure you should not like the school where you were going. तुमने ये कहा था कि तुम उस स्कूल में नहीं रहोगे जहाँ तुम जा रहे थे, तुम उस विद्यालय में शाला को पसंद नहीं करोगे। This was wrong, ये गलत था। What you meant was that you did not like to leave home, क्योंकि इसका तात्पर्य ये था कि तुम्हें घर, घर छोड़कर जाना पसंद नहीं आया। But you could not tell whether you should like the school और not till you had given it a trial. पर तुम तब तक ये नहीं कर सकते ज-, अ, कि जब तक कि तुम विद्यालय को पसंद करोगे या नहीं, जब तक कि तुम उसे एक मौका नहीं दे देते। You had given it a trial, जब तक मौका नहीं दिया तब तक स्कूल के बारे में आप कैसे कह सकते हैं कि वो स्कूल अच्छा नहीं होगा। मतलब यही है कि तुम घर छोड़कर जाना नहीं चा-, चाहते थे। अदरवाइज, अन्यथा, Your saying that you should not like it was determining that you would not like it. अन्यथा तुम्हारा ये कहना कि तुम उसे पसंद नहीं करोगे, ये डिटरमाइन कर देगा, निर्धारित कर देगा कि तुम उसे पसंद नहीं करोगे। You would not like it. Never anticipate evils, कभी भी बुराइयों की अपेक्षा मत करो। और because you can not have things exactly as you wish, क्योंकि चीज़ें वैसी नहीं तुम पा सकते जैसी तुम चाहते हो। Make them out worse than they are through mere spite and wilfulness, और तुम और भी बुरा बना देते हो मात्र दुर्भावना और बुरी इच्छा से। स्पाइट माने दुर्भावना, विलफुलनेस माने बुरी भावना। तो इन, अ, बुरी भावना और दुर्भाव, अ, दुर्भावना और बुरी इच्छा से तुम चीज़ों को और भी बदतर बना लेते हो। You seemed at first to take no notice of your school fellows or rather to set yourself against them. पहले ऐसा प्रतीत हुआ कि तुम अपने विद्यालय के साथियों की तरफ ध्यान नहीं दे रहे थे, या तुम स्वयं को उनके विरुद्ध तैयार कर रहे थे। Rather to set yourself against them, स्वयं को उनके विरुद्ध तैयार कर रहे थे। Because they were strangers to you, क्योंकि वे तुम्हारे लिए अजनबी हैं। They knew as little of you as you did of them, वे तुम्हारे बारे में उतना ही कम जानते हैं जितना कि तुम उनके बारे में। So this would have been a reason for their keeping aloof from you as well, which you would have felt as hardship. तो यह एक वजह होगी। So this would have been a reason, जिसके कारण वे भी तुमसे दूरी बनाकर रह रहे थे, जिसे कि तुमने कठिनाई समझ लिया। You would have felt as a hardship. Hardship माने कठिनाई समझ, कठिनाई। Learn never to conceive a prejudice against others. सीखो कि किसी भी, किसी के भी विरुद्ध प्रेजुडिस माने पूर्वाग्रह, अ, पूर्वाग्रह, अ, मत रखो। Because you know nothing of them, क्योंकि तुम उनके बारे में कुछ नहीं जानते। इट इज बैड रीजनिंग, यह एक बुरा तर्क है। And makes enemies of half the world, और इससे आधी दुनिया दुश्मन हो सकती है, शत्रु बना लोगे, बना लेते हैं इससे हम। Do not think ill of them, दूसरों के बारे में बुरा मत सोचो। Till they, till they behave ill to you, जब तक कि वो तुम्हारे साथ व्यवहार, बुरा व्यवहार नहीं करते। And then strive to avoid the faults, और उन फॉल्ट्स, उन गलतियों को, अ, गलतियों को दूर, अ, निगलेक्ट करने, which you see in them, जो तुम उनमें गलतियाँ देखते हो उनको अवॉइड करने का प्रयास करो। अ, <clears throat> उनको नज़रअंदाज करने का प्रयास करो। This will disarm their hostility sooner than pique or resentment or complaint. इससे वह शीघ्र ही उनकी शत्रुता को किसी भी तरह की अहम को चोट पहुँचाने बिना चिढ़े, नाराजगी या शिकायत के बिना दूर कर देती है। यानी कि यदि आप किसी के प्रति उनकी गलतियों की तरफ ध्यान नहीं देंगे तो वो आपके दुश्मन नहीं होंगे, तो उनकी जो कलह, आक्रोश या शिकायत है उनके मन में वो तुम्हारे प्रति नहीं होगा और तुम्हारे प्रति जो हॉस्टिलिटी है वो जल्दी ही खत्म हो जाएगी। I thought you were disposed of disposed to criticize the dress of some of the boys as not so good as your own. मैंने सोचा कि तुम कुछ लड़कों के कपड़ों की इसलिए आलोचना कर रहे थे क्योंकि वे तुम्हारे कपड़ों, कपड़े जितने अच्छे नहीं थे। Never despise anyone for anything that he cannot help, least of all. किसी को भी उस चीज़ के लिए, अम, अपमान नहीं करना चाहिए जो उसके वश में नहीं है। कम से कम उसकी गरीबी के लिए तो नहीं करना चाहिए। पॉवर्टी माने गरीबी। I would wish you to keep up appearances yourself as defense against the idle sneers of the world, but I would not have you value yourself upon them. मैं तुमसे चाहूँगा, I would wish you, कि तुम स्वयं को दुनिया की व्यर्थ की तानेबाजी से सुरक्षित, डिफेंसिव रखने वाला रव-, रवैया, अपनी अपीयरेंस, अपनी छवि बनाओ, मगर मैं नहीं चाहूँगा कि तुम उनके आधार पर खुद का मूल्यांकन करो। I would not have you value yourself upon them. I hope you will neither be the dupe nor victim of vulgar prejudices. मैं आशा करता हूँ तुम कि तुम न तो बुद्धू बनोगे, ड्यूप माने बुद्धू जो किसी के भी धोखे में आ जाता है, तो न तो तुम किसी से धोखा खाओगे और न ही कोई फूहड़ पूर्वाग्रह के शिकार बनोगे। वल्गर प्रेजुडिस का तुम शिकार बनोगे। कभी-कभी बच्चे कुछ ऐसी बातें कर देते हैं कि बच्चों के मन में ऐसी बातें सुन करके पूर्वाग्रह हो जाता है, खुद को वो बेवकूफ़ समझने लगते हैं, ठगा सा महसूस करने लगते हैं। तो कभी अलर्ट करता है अपने बच्चे को कि वो इस तरह के पूर्वाग्रह से ग्रसित न हो। इंस्टीड ऑफ सेइंग अबव, ऊपर ये कहने की बजाय कि never despise anyone for anything that he can not help, कि किसी को उस चीज़ के लिए नापसंद मत करो जो उसके बस में नहीं। आई माइट हैव सेड, मुझे यह कहना चाहिए था, never despise anyone at all, कभी किसी को भी नापसंद मत करो। For contempt implies a triumph over and pleasure in the ill of another. क्योंकि जो कंटेम्प्ट है, यानी किसी का तिरस्कार करना, उसमें किसी अन्य की बुराई के कारण खुशी पर विजय निहित रहती है। हम किसी की बुराई पर खुश होते हैं, प्लेजर महसूस करते हैं, ट्रिम्फ विजय महसूस करते हैं। जब हम तिरस्कार करते हैं किसी का तो ऐसा फीलिंग आती है। इट मीन्स, इसका अर्थ है that you are glad and congratulate yourself on their failings और मिसफॉर्चून्स। क्योंकि इसका मतलब है कि तुम उनकी असफलताओं, फीलिंग्स और उनके दुर्भाग्य, मिसफॉर्चून्स पर खुश होते हो और बधाई देते हो, कॉन्ग्रेचुलेट करते हो। The sense of inferiority in others without the indirect appeal to our self-love is a painful feeling and not an exulting one. The sense of inferiority in others, दूसरों में कम आंकने की जो भावना होती है, इन्फीरियरिटी की भावना जो होती है कि हम दूसरों में, अम, कम आंकें, स्वयं के प्रति प्रेम का ये जो अप्रत्यक्ष निवेदन है, इनडायरेक्ट अपील है, एक दर्दपूर्ण अनुभूति है, ए पेनफुल फीलिंग है एंड not an exulting one. इसमें कोई गर्व की बात नहीं है, गर्वान्वित करने वाली बात नहीं है। You complain since that the boys laugh at you and do not care about you and that you are not treated as you were at home. तुम तब से शिकायत करते हो, करते रहे हो कि लड़के तुम पर हँसते हैं और तुम्हारी परवाह नहीं करते और तुम्हारे साथ उस तरह का व्यवहार नहीं करते जैसा तुम्हारे साथ घर पर किया जाता था। You were not treated as you were at home. My dear, मेरे बच्चे प्यारे, that is one chief reason for your being sent to school. यही एक प्रमुख कारण था कि तुमको स्कूल भेजा गया। To inure you betimes to the unavoidable rubs and certain uncertain reception you may meet with in life, ताकि तुम अपने को आदी बना लो, अभ्यस्त कर लो, बी टाइम्स समय से पहले ही आदी बना लो। किन चीज़ों के लिए फेस करना है हमको, जो अमन अनअवॉइडेबल रब्स मिलते हैं, यानी जो चीज़ें जो हम अप्रत्याशित व्यवहार होता है, एंड अनसर्टेन रिसेप्शन, जो अनिश्चित हमको बर्ताव मिलता है, जिसके हम काम इच्छा नहीं करते कि ऐसा कुछ हमारे साथ हो, वो सब आता है समय समय पर कभी कभी हमारे आगे। You may meet with in life, तुम जीवन में ऐसी चीज़ों का सामना करो तो उसके लिए तुम अभ्यस्त हो जाओ, इसलिए तुम्हें स्कूल भेजा जा रहा है। You can not always be with me, तुम हमेशा मेरे साथ नहीं रह सकते। You and perhaps it is as well that you can not, और शायद इसलिए ऐसा है कि तुम ऐसा नहीं कर सकते। But you must not expect others to show the same concern about you as I should. परंतु तुम्हें दूसरों से अपेक्षा नहीं करना चाहिए कि वे तुम्हारे प्रति वैसा ही ध्यान दें जैसा कि मैं देता हूँ। You have hitherto been a spoiled child, अब तक तुम एक बिगड़ैल बच्चे रहे हो। And have been used to have your own way a good deal, और अब तक तुम अपने तरीके से ही कामों को करते रहे हो। Both in the house and among your playfellows, घर में भी और अपने दोस्तों के साथ भी। With whom you were too fond of being a leader, तुम उनके साथ में एक लीडर बनना चाहते थे। But you have good nature and good sense, परंतु तुम्हारा एक अच्छा नेचर है और तुम्हारा अच्छी, तुम्हारी अच्छी सेंस है, अच्छी समझ है। And will get the better of this time, और समय के साथ तुम पार पा लोगे, अच्छा परिणाम दोगे। You have now got among other boys who are your equals और bigger and stronger than yourself. अब तुम उन लड़कों के साथ हो जो तुम्हारे या तो बराबर हैं, इक्वल हैं, या तुमसे बड़े हैं, बिगर हैं, और तुमसे ज़्यादा ताकतवर भी हो सकते हैं, स्ट्रॉन्गर भी हो सकते हैं। And who have something else to attend to besides humouring your whims and fancies. तो उनके पास कुछ और भी काम है सिवाय तुम्हारी सनक और अजीबोगरीब जो कल्पनाओं को शांत करने के अलावा उनके पास और भी काम है। Who have something else to attend to beside humouring your whims, whims माने सनक एंड फैंसीज जो हैं उनको संतुष्ट करने के अलावा और भी उनके पास काम है दोस्तों के पास। And you feel this as a repulse, और इसको तुम अपनी अपमान, नफरत महसूस करते हो और पीस ऑफ इनजस्टिस या अन्याय महसूस होता है तुम्हें। But the first lesson to learn is that, परंतु पहला सबक जो तुम्हें ये सीखना है, that there are other people in the world beside yourself, कि दुनिया में तुम्हारे अलावा अन्य लोग भी हैं।
There are a number of boys in the school where you are. शाला में जहाँ तुम हो वहाँ अनेकों लड़के हैं। Where whose amusements and pursuits, whatever they may be, are and ought to be of as much consequence to them as yours can be to you. जिनके आनंद और अनुसरण जो कुछ भी हो उनके लिए उतने ही महत्वपूर्ण हैं जितने कि तुम्हारे तुम्हारे लिए, और इसलिए तुम्हें अपना अवसर आने पर अवश्य ही मौका देना चाहिए। And to which therefore you must give way in your turn. The more airs of childish self importance you give yourself, जितना ज़्यादा तुम चाइल्डिश इम्पोर्टेंस माने बचकाना जो अहंकार होता है या सेल्फ इम्पोर्टेंस कम दोगे खुद को महत्व, you will only expose yourself to be the more thwarted and laughed at. तो तुम स्वयं को और ज़्यादा प्रतिरोध करने के लिए और हंसने के लिए प्रस्तुत कर दोगे, एक्सपोज कर दोगे खुद को। जितना ज़्यादा तुम बचकाना अहंकार और स्वयं को महत्व दोगे उतना ज़्यादा। आगे की लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। True equality is the only true morality और ट्रू विजडम। सच्ची समानता ही सच्ची नैतिकता या सच्ची समझदारी है। Remember always that you are but one among others. याद रखो कि तुम अन्य लोगों में से ही एक हो। And you can hardly mistake your place in society. और फिर तुम शायद ही कभी समाज में अपने स्थान को समझने में गलती करोगे। In your father's house you might do as you pleased. अपने पिता के घर में तुम जैसा चाहे वैसा कर सकते हो। In the world you will find competitors at every turn. परंतु दुनिया में तुम्हें हर मोड़ पर प्रतिस्पर्धा मिलेगी। You are not born a king son to destroy or dictate to millions. तुम एक राजा के बेटे के रूप में पैदा नहीं हुए हो जो लाखों को नष्ट कर दो, उनको निर्देशित कर दो। You can only expect to share their fate or settle your differences amicably with them. तुम केवल उनके भाग्य में हिस्सेदार बन सकते हो या उनसे अपने मतभेदों को प्रेमपूर्वक सुलझाओ। You already find it so at school. तुम शाला में ऐसा पा ही चुके हो। And I wish you to be reconciled to your situations as soon and with as little pain as you can. और मैं चाहूँगा कि तुम अपनी स्थिति से जितना जल्दी हो सके उतनी जल्दी समझौता कर लो। रिकनसाइल माने तालमेल करना, समझौता करना, कम से कम तकलीफ के साथ जितना तुम कर सको। As soon as and with as little pain as you can. Your affectionate father, तुम्हारा प्रेमपूर्ण पिता विलियम हैजलेट। तो ये पाठ खत्म होता है। यदि वीडियो और पाठ आपको समझ आया हो, वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। Thank you.